हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम डिस्कस करेंगे अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड में Integration By Partial Fraction का लास्ट पार्ट आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे स्टूडेंट। इससे पहले हमने Integration By Partial Fraction के ही दो पार्ट्स डिस्कस कर लिए हैं स्टूडेंट, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्टूडेंट इसके इतने अधिक पार्ट इसलिए हैं क्योंकि टॉपिक ही इतना इंपॉर्टेंट है। Integration By Partial Fraction student एक ऐसा टॉपिक है जिससे आपके एग्जामिनेशन में दस मार्क्स का, दस मार्क्स का, छः मार्क्स का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा स्टूडेंट। तो इसलिए देखिए यहाँ पर तीन पार्ट्स हैं। तो आज ये जो वीडियो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम इंटीग्रेशन यहाँ पर जानेंगे कि जहाँ पर न्यूमरेटर में आपका देखिए कोई लीनियर आपका टर्म हो और फ्रैक्शन में कोई क्वाड्रेटिक यहाँ पर फंक्शन हो। न्यूमरेटर में आपके कैसा होगा, न्यूमरेटर में आपके कोई लीनियर टर्म होगी, लीनियर आपका कोई टर्म होगा, और अपॉन में यानी जब आपके डिनोमिनेटर में आप देखेंगे कोई कोई क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन होगा और ऊपर आपका होगा लीनियर एक्सप्रेशन। तो इस तरीके का क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बहुत फेवरेट क्वेश्चन है एग्जामिनर का और बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो देखिए अगर इंटीग्रेशन आपके पास इस तरीके से आ जाए, integration P x plus Q upon में A x square plus B x plus C, तो स्टूडेंट आप समझ रहे हैं कि A x plus B x, A x square plus B x plus C क्या है, यह है आपका डिनोमिनेटर, और डिनोमिनेटर यानी इसे आप हिंदी में हर बोलते हैं, और जो आपका ऊपर है उसे आप अंश बोलते हैं हिंदी में, न्यूमरेटर बोलते हैं इंग्लिश में। तो देखिए तो ये आपका क्या हो गया, पी एक्स प्लस क्यू ये आपका लीनियर एक्सप्रेशन हो गया, और A x square plus B x plus C आपका डिनोमिनेटर हो गया। कहीं इस तरीके से आपके पास इंटीग्रेशन करने के लिए आए तो आप यहाँ पर स्टूडेंट जो न्यूमरेटर होता है इसको रिजॉल्व कर देंगे। कैसे आप रिजॉल्व करेंगे, जो न्यूमरेटर है माने यहाँ पर आप लिखेंगे P x plus Q numerator is equal to A जो कांस्टेंट है कोई, D by D x, D by D x of denominator. तो डिनोमिनेटर का आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे with respect to x plus B, इस तरीके से आप न्यूमरेटर को तोड़ेंगे स्टूडेंट। ये आप ध्यान रखिएगा, इस तरीके के इंटीग्रल में आप क्या करेंगे, ध्यान रखिएगा। इस तरीके के इंटीग्रल में मैंने आपको बता दिया कि कहीं पर ऊपर आप देख रहे हैं कि कहीं पर जो आपका न्यूमरेटर है उसमें लीनियर है और अपॉन में आपके क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, तो आप इस तरीके से न्यूमरेटर को तोड़ देंगे, A D B by D x of denominator plus B. इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को देखिए स्टूडेंट सॉल्व करेंगे। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन है और ये एग्जामिनेशन में मैं आपको बताऊँ पार्शियल फ्रैक्शन से सबसे ज़्यादा आने के चांस इसी क्वेश्चन के हैं, दस मार्क्स के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन को। <clears throat> यहाँ पर आप देखिए integration four x minus three upon में three x square plus two x minus five d x. तो स्टूडेंट यहाँ पर आप देख रहे हैं कि न्यूमरेटर में आपके क्या है, न्यूमरेटर में आपके कोई लीनियर एक्सप्रेशन है और डिनोमिनेटर में आपके कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। यहाँ पर क्या है, एक्सप्रेशन। तो इस तरीके के क्वेश्चन को मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हम न्यूमरेटर को जो आपका अंश है इसको आप कैसे लिख सकते हैं। देखिए फोर एक्स माइनस थ्री, यहाँ पर a d by d x of किसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे आप, जो आपके डिनोमिनेटर में टर्म है, plus two x minus five plus b plus b, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आपका क्या हो गया, ये आपकी टर्म हो गई, इस तरीके से आपने लिख दिया। ये देखिए आप पिछले स्लाइड में इस तरीके से आप देखिए न्यूमरेटर को ब्रेक कर लेंगे। देखिए ये देखिए न्यूमरेटर को आप इस तरीके से ब्रेक कर लेंगे, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं स्टूडेंट। ये देखिए इस तरीके से आप देखिए हमने न्यूमरेटर को ब्रेक कर लिया, a d by d x of denominator plus b. ये देखिए अब आप क्या करिए स्टूडेंट, यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन कर देंगे सिंपल। तो यहाँ पर आप जो है इस तरीके से लिख देंगे four x minus three is equal to a, इसका आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या आएगा six x plus two. I hope differentiation आपको अच्छी से आती है, फर्स्ट सेमेस्टर में आपने किया हुआ है डिफ्रेंशिएशन। तो ये आ गया स्टूडेंट। आप ए की मल्टीप्लाई आप अंदर कर देंगे तो six a x plus two a plus b four x minus three. Student अब आप कंपेयरिंग करेंगे, जो एक्स जिसके गुणांक देखिए एक्स है, जिसका कोफिशिएंट एक्स है, उसको आप कंपेयर करेंगे। तो एक्स का कोफिशिएंट कौन सा है, देखिए एक्स का कोफिशिएंट है यहाँ पर फोर एक्स और यहाँ पर है सिक्स ए, तो सिक्स ए बराबर क्या हो जाएगा फोर, सिक्स ए बराबर क्या हो जाएगा फोर, तो ए बराबर क्या हो जाएगा student two by three, a क्या हो जाएगा टू बाय थ्री, तो ए की वैल्यू आ गई। आप बी निकालिए, बी को बी कांस्टेंट टर्म है तो बी बराबर क्या हो जाएगा माइनस थ्री। कंपेयर करेंगे दोनों साइड को तो बी स्टूडेंट यहाँ पे टू ए, यहाँ पर देखिए स्टूडेंट यहाँ पर टू ए प्लस बी होगा, यहाँ पर क्या होगा टू ए प्लस बी, हाँ यहाँ पर होगा student two a plus b is equal to minus three. ये ध्यान रखिएगा, इसको सही कर लेंगे। टू ए प्लस बी को किसके साथ कंपेयर करेंगे, इसको कंपेयर करेंगे माइनस थ्री के साथ। ए की जगह आप यहाँ पर वैल्यू रखेंगे टू बाई थ्री, तो ये आपका हो जाएगा फोर बाई थ्री, ये आपका हो जाएगा four by three plus b is equal to minus three. Student ये इसको मैं नेक्स्ट पेज पर ले जाता हूँ। तो बी का देखिए जब आप इसको सॉल्व करेंगे यहाँ पर इस, इस टर्म को, तो आपके पास यहाँ पर देखिए बी की वैल्यू आ जाएगी, बी की वैल्यू आ जाएगी माइनस थर्टीन बाई थ्री और ए की वैल्यू कितनी है टू बाई थ्री। तो ए और बी आपको पता चल गए, ए और बी आपको स्टूडेंट पता चल गया। अब देखिए स्टूडेंट आपने किसको तोड़ा, न्यूमरेटर को तोड़ा। अब न्यूमरेटर किस फॉर्म में आ गया आपके, देखिए जो न्यूमरेटर था आपने इसी को तो यहाँ पर तोड़ा है, तो न्यूमरेटर बराबर आपका क्या आ गया, ये देखिए स्टूडेंट, यही है न्यूमरेटर, ये देखिए ये आपकी इक्वेशन, इसको आप मान लेंगे, ये जो आपकी इक्वेशन है four x minus three a x three six x plus two plus b. Student यहाँ पर ए और बी की वैल्यू रख देंगे आप, इस इक्वेशन में ए और बी की वैल्यू रख देंगे। इसको मैंने माना इक्वेशन फर्स्ट है ये, इसको आप क्या मानेंगे, इक्वेशन फर्स्ट। अब समझ गए आप कि इस इक्वेशन में ए और बी का मान आप रख देंगे। चलिए इस इक्वेशन में ए और बी की वैल्यू यहाँ पर रख देते हैं, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, numerator is equal to two by three six x plus two minus thirteen by three, ये आपके पास आ गया न्यूमरेटर। तो स्टूडेंट अब आप यहाँ पर देखिए, इस टर्म की जगह, ये four x minus three term की जगह आप ये टर्म को आसानी से रिप्लेस कर सकते हैं, क्योंकि फोर एक्स माइनस थ्री भी न्यूमरेटर है और ये भी आपके पास न्यूमरेटर है। तो आपका इंटीग्रल जो इंटीग्रेशन था वो आपका क्या हो जाएगा, देखिए ध्यान से देखिए स्टूडेंट, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको समझने में देखिए आपको टाइम लग सकता है, पर आप देखिए इसको ध्यान से समझने की कोशिश करें। ये आपका क्या है, ये आपका न्यूमरेटर है, ये देखिए ये इक्वेशन टू से आप देखिए ये आपका क्या है, न्यूमरेटर है। इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से लिख देता हूँ, एक न्यूमरेटर ये है, डिवाइड बाय, डिवाइड बाय किससे डिवाइड करेंगे आप, किससे डिवाइड करेंगे स्टूडेंट आप, यहाँ पर देखिए आप यहाँ पर डिवाइड करेंगे जो आपका डिनोमिनेटर था, और डिनोमिनेटर क्या है, three x square plus two x minus five. ये देखिए तो यहाँ पर हम लिख देंगे three x square plus two x minus five, ये आ गया आपके पास। तो आपको अब इस चीज़ का क्या करना है, डिफरेंस, यहाँ पर क्या करना है, इंटीग्रेशन करना है। यहाँ पर क्या करेंगे आप, इंटीग्रेशन। स्टूडेंट इसके बाद के स्टेप में आप क्या करेंगे, देखिए स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, टू बाई थ्री क्या है, कांस्टेंट, इसको देखिए इंटीग्रेशन आगे कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए टू बाई थ्री क्या है, कांस्टेंट, यहाँ से बाहर ले लिया, integration six x plus two upon में three x square plus two x minus five, ये आएगा। और क्या आएगा यहाँ पर देखिए डी एक्स और माइनस थर्टीन अपॉन थ्री, यानी ये वाली जो टर्म है इसके डिवाइड में भी ये रहेगा, तो integration one upon three x square plus two x minus five, यहाँ पे डी एक्स। तो इस तरीके से आप इसे लिख सकते हैं, क्योंकि ये देखिए ये जो टर्म है two by three six x plus two, ये इसके भी अपॉन में है, और ये माइनस थर्टीन अपॉन थ्री ये इसके भी अपॉन में है, तो दोनों के अपॉन में मैंने इसको सेपरेट लिख दिया। तो स्टूडेंट अब मैं इसको सही से यहाँ पर लिखता हूँ नेक्स्ट पेज में, जिससे आपको क्लियरिटी आई कि आपके पास देखिए यहाँ पर क्या आया। तो इसको हम यहाँ पर लिखते हैं, देखिए ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, यहाँ पर बड़ा ध्यान देने वाली चीज़ है, क्योंकि यहाँ पर जब इंटीग्रेशन आप बड़ी आसानी से इसको कर सकते हैं, मैं आपको बताऊँगा कैसे।
Six x plus two upon में three x square plus two x minus five, ये आ गया d x minus thirteen by three integration one upon three x square plus two x minus five d x. Student ये आपके पास आ गया टर्म। इसके बाद स्टूडेंट आप एक चीज़ यहाँ पर ध्यान से देखिए, इस टर्म में, इस टर्म को ध्यान से देखिए। जब भी मैंने आपको बताया था कि इस तरीके का इंटीग्रेशन हो कि आपका जो डिनोमिनेटर हो इसका डिफ्रेंशिएशन न्यूमरेटर हो, यानी डिनोमिनेटर का डिफ्रेंशिएशन। अगर स्टूडेंट आप देखिए डिनोमिनेटर का अगर आप डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स एक्स प्लस टू ही आएगा। तो इसका इंटीग्रेशन आप इस तरीके से लिखते हैं two by three log log three x square plus two x minus five, ये लिख सकते हैं। ये मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चंस में भी कराया है कि जहाँ पर देखिए डी बाई डी एक्स, आप देखते हैं कि कहीं पर इंटीग्रेशन है स्टूडेंट, यहाँ पर इंटीग्रेशन आएगा, इंटीग्रेशन यहाँ पर देखिए कि कोई फंक्शन आपके डिनोमिनेटर में है और इसका डिफरेंशिएशन आपके न्यूमरेटर में आ जाए तो इसका आंसर क्या होता है, लॉग एफ एक्स। ये इंटीग्रेशन का एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, ये भी बहुत जगह आप यूज़ करते हैं जो आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं स्टूडेंट, ये ध्यान रखिएगा। तो ये प्रॉपर्टी हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। आई होप आपको समझ में आ गई होगी। प्रीवियस क्वेश्चंस में भी अगर आप सभी वीडियोस को शुरू से देखते हुए आ रहे हैं तो आपको कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं होने वाली, ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए दूसरी टर्म स्टूडेंट, यहाँ पर आप इसको नहीं तोड़ सकते हैं। तो इसके प्रीवियस वाले जो वीडियो है उसमें मैंने आपको इस तरीके का क्वेश्चन कराया है जहाँ पर इंटीग्रेशन वन अपॉन कोई नीचे क्वाड्रेटिक टर्म है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस एक्स स्क्वायर को इसका कोफिशिएंट वन बनाएंगे। तो आप क्या करेंगे, यहाँ से थ्री सब में क्या कर देंगे, आप थ्री से मल्टीप्लाई और थ्री से यहाँ पर डिवाइड कर देंगे। थ्री से मल्टीप्लाई यहाँ पर आप क्या करेंगे, आप क्या क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, यहाँ पर आप इस तरीके से कर सकते हैं कि तीन आप क्या कर सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं। यहाँ पर क्या करेंगे, तीन इस पूरे से कॉमन ले लेंगे, तो माइनस थर्टीन अपॉन थ्री। अब स्टूडेंट आप यहाँ पर देखिए वन अपॉन आपने यहाँ से थ्री कॉमन ले लिया, क्या कर लिया, थ्री कॉमन ले लिया। तो अब आप यहाँ पर देखिए क्या होगा, x square plus two x by three minus five by three, ये देखिए ये हो गया, ये हो गया।
ये हो गया स्टूडेंट। अब आप देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, ये टर्म आपका देखिए इस तरीके यही आएगा। तो मैं इस टर्म को आगे इस टर्म को यहाँ पर सॉल्व कर सकता हूँ। इसको देखिए आप सीधे सीधे लिखते रहेंगे, साथ साथ आप इसको लिखते रहेंगे। मैं इस टर्म को यहाँ पर सॉल्व करता हूँ, तो ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, ये टर्म भी साथ में आ रही है, ये टर्म भी कंटिन्यू है, ध्यान रखिएगा ये टर्म भी आपकी क्या है, कंटिन्यू है। तो इसको मैं यहाँ पर इसका इंटीग्रेशन यहाँ पर करता हूँ, जिससे ईजीली हम यहाँ पर जल्दी से सॉल्व कर लें। तो क्या आ जाएगा, minus thirteen upon nine integration आ जाएगा। अब स्टूडेंट यहाँ पर क्या करते हैं, x जो x का कोफिशिएंट होता है इसका आधा करते हैं। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि x का कोफिशिएंट का आधा करते हैं और आधा करने के बाद उसका स्क्वायर को प्लस और माइनस जोड़ देते हैं। देखिए कैसे, one upon one upon x square, जब देखिए आप टू बाई थ्री एक्स को हाफ करेंगे तो ये एक्स बाई थ्री आएगा। क्या आएगा स्टूडेंट, यहाँ पर जब आप इसको क्या करेंगे, जब आप इसको क्या करेंगे यहाँ पर two by three of x, ये आपका क्या है student, two by three of x है। ये क्या है आपका two by three of x. अब स्टूडेंट देखिए तो क्या आएगा आपके पास वन बाई थ्री, तो कोफिशिएंट क्या आएगा वन बाई थ्री। तो इसको तो आप ऐसे ही लिखिए, इसको ऐसे ही लिखिए two by three of x minus five by three को भी ऐसे ही लिखिए। जो अब आपका यहाँ पे आया, आया यहाँ से क्या आया, मैंने आपको बताया कि टू बाई थ्री का आप हाफ कर दे तो वन बाई थ्री आएगा। तो इसका स्क्वायर एक बार ही आप जोड़ देंगे, एक बार ही घटा देंगे डिनोमिनेटर में, ये ध्यान रखिएगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वैसे एक चीज़ आप एक बार ही जोड़ देते हैं, एक बार ही घटा देते हैं, कोई फ़र्क यहाँ पर पड़ने वाला नहीं है स्टूडेंट। तो चलिए यहाँ पर हम इसको जोड़ देते हैं, एक बार ही घटा देते हैं, ये ध्यान रखिएगा प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको करा चुका हूँ। तो देखिए प्रीवियस आपको कॉन्सेप्ट हमेशा इंटीग्रेशन में आगे काम आता रहता है। तो इंटीग्रेशन का प्रीवियस वीडियो अगर आपने नहीं देखा है पार्शियल फ्रैक्शन का तो वो ज़रूर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर माइनस तो क्या आएगा प्लस वन अपॉन नाइन, क्योंकि वन बाई थ्री का स्क्वायर वन अपॉन नाइन होगा और माइनस वन अपॉन नाइन ये होगा। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका एक टर्म परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। कैसे, देखिए एक्स स्क्वायर जिसके नीचे मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ, ये देखिएगा। तो ये आप देखिए इस टर्म को देखिए, इस टर्म को आप देखिए, मैं कोने में यहाँ पर लिख रहा हूँ x square plus two by three x plus one upon nine. Student ध्यान से देख के बताइए, क्या ये x plus one upon three का होल स्क्वायर है? देखिए x square plus one upon nine plus two by three x, ये आप देख सकते हैं। तो स्टूडेंट इसको आप लिख सकते हैं x plus one, x plus one by three की स्क्वायर लिख सकते हैं। तो चलिए अगले पेज पे हम इसको सॉल्व करते हैं। तो टू बाई थ्री लॉग आ रहा है ऊपर से, ये ध्यान रखिएगा। इसको मैं एक बार आपको लिख के दिखा देता हूँ। Two by three log three x square माइनस टू एक्स, यहाँ पर देखिए माइनस टू एक्स, ये देखिए यहाँ पर आएगा माइनस टू एक्स और यहाँ पर यहाँ पर प्लस का टू एक्स और माइनस का फाइव ये आएगा, ये आएगा और minus thirteen upon nine integration, यहाँ पर देखिए वन अपॉन, देखिए student x plus one upon three का होल स्क्वायर और जो ये बाकी दो टर्म बची इन दोनों को आप क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे। क्या बचा बाकी टर्म, बाकी टर्म आपकी बची माइनस फाइव बाई थ्री और माइनस वन अपॉन नाइन। इनको जब आप सॉल्व करेंगे, सीधा एलसीएम लेके सॉल्व कर देंगे तो आपके पास आएगा sixteen upon nine, minus sixteen upon nine आएगा। तो उसको भी यहाँ पर लिख लेते हैं माइनस सिक्सटीन अपॉन नाइन, ध्यान रखिएगा, तो माइनस सिक्सटीन अपॉन नाइन। अब इस टर्म को स्टूडेंट मैं कह रहा हूँ वैसे ही आप नीचे लेकर आएंगे, बाद में सबसे लास्ट में इसको सॉल्व करते हैं पहले। तो minus thirteen upon nine integration, देखिए इसको मैं इस, इस तरीके से लिख सकता हूँ, x plus one upon three का होल स्क्वायर और माइनस माइनस फोर अपॉन थ्री का होल स्क्वायर, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब स्टूडेंट देखिए इसमें अब आप क्या करते थे, इस टर्म का इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन मेथड से इसे सॉल्व करते थे। X plus one upon three को आप क्या मान लेते हैं, टी मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, टी मान लेते हैं, नहीं मानते, बिल्कुल मानते हैं। तो ये टी हो गया, ये क्या हो जाएगा d x by d t, जब आप डिफरेंशिएशन करेंगे दोनों साइड। ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, स्टेप बहुत सारे हैं, पर जो स्टूडेंट पहली क्लास से वीडियोस देखते हुए आ रहे हैं उन्हें सब्सटीट्यूशन भी आता है, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स भी आता है, Integration By Partial Fraction भी आता है। तो जो स्टूडेंट पहले से देखते आ रहे हैं तो मैं कह रहा हूँ पहले से ही आप वीडियो देखते हुए आइए, तब जाकर आपको इतना इंपॉर्टेंट ये दस मार्क का क्वेश्चन समझ में आएगा, क्योंकि इस क्वेश्चन में आप सभी कॉन्सेप्ट को यूज़ कर रहे हैं। आपने यहाँ पर सब्सटीट्यूशन भी लगा लिया, आपने यहाँ पर इंटीग्रेशन की दो तीन प्रॉपर्टीज़ भी यूज़ कर ली, इंटीग्रेशन में पार्शियल फ्रैक्शन भी यहाँ पर लगा लिया। तो ये क्वेश्चन इसलिए दस मार्क का है क्योंकि इसमें एग्जामिनर आपसे सभी चीज़ें जो है करा लेता है सवाल में। तो आप इस तरीके से मान लेंगे। अब यहाँ पर आप क्या रखेंगे, टी रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पेज में, तो यहाँ पर हम इसी पेज में इसको सॉल्व कर लेंगे। तो I hope इसको आप क्या कर लेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और इससे हम यहाँ पर x plus one upon three की जगह क्या रख देंगे, टी रखेंगे। क्या रखेंगे, टी। तो इसको इरेज ऑल करके हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर टी रख दे देंगे। क्या रख देंगे, टी। और वो टू और वो जो लॉग की टर्म है वो साथ साथ में आती जा रही है स्टूडेंट। क्या हो जाएगा यहाँ पर, minus thirteen upon nine integration one upon t square minus four by three का होल स्क्वायर, यही आ रहा है डी टी।
देखिए अब क्या होगा, अब यहाँ पर देखिए ये कौन, ये आपका एक फार्मूला है, ये फार्मूला है। मैंने पार्शियल फ्रैक्शन का जब पहला वीडियो कराया तो वहाँ पर आपको एक फार्मूला बताया था, यहाँ पर मैं एक बार दोबारा बता देता हूँ। Integration one upon x square minus a square d x, one upon two a log x minus a upon में x plus a, this is the formula. ये फार्मूला है स्टूडेंट। तो यहाँ पर इस फार्मूले को आप यूज़ करते हुए क्या आ जाएगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, फार्मूला देख लिया आपने, इसको इरेज कर देते हैं, फिर यहाँ पर लिखते हैं, फिर यहाँ पर हम इसको यहाँ पर फार्मूला सीधा यहाँ पर पुट कर देंगे। तो देखिए माइनस थर्टीन अपॉन नाइन, तो ये बाहर ऐसे ही आएगा, माइनस थर्टीन अपॉन नाइन बाहर इस तरीके से आएगा। One upon two a, one upon two a, a क्या है यहाँ पर फोर बाई थ्री है, one upon two a log x minus a, यानी यहाँ पर टी है अभी, तो टी यहाँ पर माइनस फोर बाई थ्री और t plus four by three ये आएगा। अब इसको जब आप फर्दर यहाँ पर सॉल्व करेंगे स्टूडेंट, तो यहाँ पर ये आपके पास आएगा minus thirteen upon nine, three यहाँ पर ऊपर चले जाएगा। यहाँ पर स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री आपका अबव चले जाएगा, थ्री से यहाँ पर कट जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आ जाएगा अपॉन में ट्वेंटी फोर आ जाएगा। सॉल्व करेंगे ट्वेंटी फोर आएगा, minus thirteen upon twenty four log अंदर आएगा three t minus four upon में थ्री टी प्लस फोर ये आएगा। अब यहाँ पे टी की जगह पे आपको क्या रख देना है, जो आपने माना था, और टी की जगह पे आपने क्या मान रखा है स्टूडेंट, टी की जगह पे आपने माना है x plus one upon three, तो टी की जगह आप क्या रख देंगे, x plus one upon three रख देंगे। तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा, जो यहाँ पर ये आंसर होगा ये होगा minus thirteen upon twenty four log, जब आप यहाँ पर x को सब्सटीट्यूट कर देंगे, यहाँ पे t को आप सब्सटीट्यूट कर देंगे, अब t की वैल्यू रख देंगे। ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन आपको बड़ा लग सकता है, पर जो स्टूडेंट पहले से ही सभी वीडियोस देखते हुए हैं उनके लिए बड़ा नहीं है, क्योंकि सारे कॉन्सेप्ट उन्हें पता है कहाँ पर क्या करना है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप नए स्टूडेंट हैं, नए पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ जो पहले पार्शियल फ्रैक्शन की वीडियो कम से कम वो आप देख लें प्ले लिस्ट में जाकर। तो यहाँ पर स्टूडेंट ये आपके पास हो जाएगा, यहाँ पर three x minus three, three x plus five, value आप पुट करके देख लेंगे, ये आ गया। अब स्टूडेंट देखिए, ध्यान दीजिए, ये आपके पास आ गया फाइनल, इस किसका इंटीग्रेशन माइनस, यहाँ पर आप देखिए थर्टीन अपॉन नाइन जो वाली टर्म है, जो सेकंड टर्म है, इसका इंटीग्रेशन यहाँ पर आ गया है, ध्यान रखिएगा सेकंड टर्म का इंटीग्रेशन यहाँ पर आ गया है, ध्यान रखें। तो स्टूडेंट अभी मैंने आपको बताया एक पहली टर्म भी है जो आपने ऐसे की छोड़ रखी है यहाँ पर, जैसे ये टर्म है, ये टर्म है, देखिए ये टर्म ये टर्म भी आ चुकी है, तो इस टर्म को भी तो आप इसमें लिखेंगे, क्योंकि मैंने आपको कहा था ये टर्म साथ साथ चलती जा रही है। ये मैंने आपको क्या बताया था, ये जो टर्म है वो साथ साथ क्या है, वो चलती जा रही है, ये टर्म साथ साथ क्या हो रही है, चलती जा रही है, तो इसको भी आप लिखेंगे। तो आपका जो आंसर होगा वो आपका होगा स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा, two by three log three x square plus two x minus five minus thirteen upon twenty four log three x minus three upon में three x plus five plus constant. तो ये आंसर आएगा स्टूडेंट। तो इतना स्टेप आपको करना पड़ेगा इस क्वेश्चन में, क्योंकि स्टूडेंट देखिए ये क्वेश्चन दस नंबर का है, इसलिए यहाँ पर आपको इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट यूज़ करने हैं। है इजी, अगर आप दो तीन बार इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे आपकी टिप्स पर ये होगा ये क्वेश्चन, क्योंकि आपको स्टूडेंट इस क्वेश्चन में क्या करना है, इंटीग्रेशन नहीं करना है। इंटीग्रेशन आप पहले वीडियो से देख रहे हैं कि कैसे करते हैं इंटीग्रेशन, इसके क्वेश्चन आपने इतने सारे कर लिए। तो स्टूडेंट देखिए एक बार मैं दोबारा आपको बताता हूँ, क्योंकि दस नंबर का क्वेश्चन है, आपसे पूछेगा तो है ही दस नंबर का क्वेश्चन, और उसमें आपको ज़्यादा मैथ तो वहाँ पर ज़्यादा करनी पड़ेगी। दो नंबर के क्वेश्चन और दस नंबर के क्वेश्चन में फ़र्क है। तो चलिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपके पास यहाँ पर क्या था, ऊपर लीनियर था एक्सप्रेशन, नीचे क्वाड्रेटिक था। आपने इसको, इसके न्यूमरेटर को, जो इसका अंश है, इसको कन्वर्ट किया a d by d x of denominator plus b. तो यहाँ से आपने ए और बी की वैल्यू निकाली कंपेयरिंग करके, फिर आपने ए और बी की वैल्यू निकाल दी स्टूडेंट। अब आपने ये ए और बी की वैल्यू समेत ये जो आपका इक्वेशन फर्स्ट है इसमें पुट की, और फोर एक्स माइनस थ्री की जगह, क्योंकि फोर एक्स माइनस थ्री के बराबर है, तो जो यहाँ पर आंसर आया ये देखिए two by three six x plus two minus thirteen by three, ये आपने न्यूमरेटर की जगह रख दी। अब न्यूमरेटर के बट्टे में क्या है, डिनोमिनेटर है। तो एक बारी आप यहाँ पर देखिए, हमने यहाँ पर क्या किया, एक बारी इसके अपॉन में आ गए, ये देखिए एक बारी इसके अपॉन में और एक बारी इसके अपॉन में यहाँ पर आ गया। फिर आपने क्या किया, यहाँ पर आपने इंटीग्रेशन की अच्छी, बहुत अच्छी प्रॉपर्टी लगाई, वो हो गया। फिर यहाँ पर आपने क्या किया, Integration By Partial Fraction. इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ऐसा है कि जहाँ पर आप, आपने अगर प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो आपको बहुत दिक्कत होने वाली है। ये क्वेश्चन इस तरीके का है, तो आप इससे प्रीवियस वीडियो ज़रूर देख लें। उसमें ये जो इसका मैंने इंटीग्रेशन यहाँ पर किया है, इंटीग्रेशन वन अपॉन नीचे जो यहाँ पर क्वाड्रेटिक फ्रैक्शन है, इसका क्वाड्रेटिक जो यहाँ पर आपके एक्सप्रेशन है, इस चीज़ का इंटीग्रेशन हमने प्रीवियस वीडियो में दो क्वेश्चन इस तरीके के हमने किए हैं, तो आप उससे यहाँ पर अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। आप वो वीडियो देखें, वही चीज़ यहाँ पर अप्लाई हो रही है स्टूडेंट। कोई क्वेश्चन आपको बड़ा लग रहा है, क्वेश्चन बड़ा है नहीं, अगर आप इसको प्रैक्टिस करेंगे बहुत आसानी से आपको आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर यहाँ पर चलते हैं। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, ये भी मैंने यहाँ पर आज की वीडियो में लिया है, चाहे वीडियो लंबी हो जाए कोई बात नहीं। आप देखिए student, one upon one plus cos square x, इसको कैसे करेंगे स्टूडेंट, बहुत ही यहाँ पर अच्छा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर आप यहाँ पर इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, वन अपॉन यहाँ पर कॉस स्क्वायर एक्स से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे अंश में भी और हर में भी, यानी डिनोमिनेटर में भी और न्यूमरेटर में भी। तो ये क्या हो जाएगा, इस तरीके से ये हो जाएगा आपका प्लस वन। तो स्टूडेंट इसको आप क्या लिख सकते हैं, integration sec square x upon में sec square x plus one, ये लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं स्टूडेंट। अब आप देखिए सेक स्क्वायर एक्स को जो अपॉन में है आपका सेक स्क्वायर एक्स, इसको आप कन्वर्ट करेंगे टेन के टर्म में। तो आपको पता है जो सेक स्क्वायर एक्स होता है उसको हम क्या लिख सकते हैं, one plus tan square x लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो ये आपका हो जाएगा sec square x one plus tan square x, d x भी आता रहेगा साथ में student, one plus tan square x plus one. तो ये वन और वन क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो इसको यहाँ पर आप लिख सकते हैं सेक स्क्वायर एक्स अपॉन में टू प्लस यहाँ पर टेन स्क्वायर एक्स, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, या tan square x plus two आप इसको लिख सकते हैं, टू प्लस टेन इस यहाँ पर tan square x plus two इसको आप लिखिए, क्योंकि ये आपको ज़्यादा ईजी होगा, अभी पता चल जाएगा आपको ऐसा क्यों किया। ये देखिए इस तरीके से आप लिखेंगे इसे। अब यहाँ पर आप लगा देंगे integration by substitution method. Integration by substitution method आप यहाँ पर लगा देंगे तो टेन एक्स को आप क्या मान लें, टी मान लें। ये जो टेन एक्स है इसको आप क्या मान लेंगे, टी। तो देखिए जब आप लेट, लेट करेंगे, let tan x equal to t, तो यहाँ पर आप इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे दोनों साइड, तो sec square x d x बराबर डी टी हो जाएगा। तो क्या आएगा आपके पास, इंटीग्रेशन डी टी अपॉन में, अपॉन में t square plus root two का होल स्क्वायर। ये ध्यान रखिएगा, ये आ जाएगा आपके पास। देख लीजिए पीछे सेक स्क्वायर एक्स की जगह तो डी टी आ गया, टेन स्क्वायर एक्स की जगह टी स्क्वायर आ गया, और टू को आप क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। तो ये आपने लिख दिया। अब स्टूडेंट ये भी एक प्रॉपर्टी है, ध्यान दीजिए, ये भी आपके पास एक इंटीग्रेशन का फार्मूला है, और वो फार्मूला क्या है, one upon integration one upon x square plus a square d x क्या होता है, वन अपॉन ए यानी one upon root two tan inverse, tan inverse x by a, x क्या है यहाँ पे अंडर रूट टू, यहाँ पर एक्स क्या है, एक्स, एक्स क्या है, टी है, एक्स क्या है, टी है, टेन इनवर्स एक्स क्या है यहाँ पर t by root two, root two plus constant. अब देखिए हाफ ये ऐसे रहेगा, टी की जगह वैल्यू पुट कर देंगे तो क्या है टी टेन इन क्या है t tan x by root two plus constant. तो ये आ गया आंसर। ये भी क्वेश्चन जो है छः मार्क का पूछा गया है एग्जामिनेशन में। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी मैंने आपको एक और करा दिया स्टूडेंट। तो स्टूडेंट देखिए, आज का जो क्वेश्चन था पार्शियल फ्रैक्शन का, जो पहला क्वेश्चन था उसमें आपको ज़्यादा समय इसलिए लगा स्टूडेंट क्योंकि दस मार्क का क्वेश्चन है और दस मार्क के क्वेश्चन में आपको टाइम लगेगा ही एग्जाम में। पर स्टूडेंट अगर आप इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस चार पाँच से अधिक बार आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं अच्छे से तो क्वेश्चन कुछ नहीं है आपके लिए, और देखते ही आप इस क्वेश्चन को घबरा जाएंगे तो फिर कभी भी आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। तो क्वेश्चन आप वीडियो को एक बार देखिए, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, कॉन्सेप्ट को समझिए अच्छे से, क्योंकि ये क्वेश्चन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दस मार्क आपके लेकर आएगा। ये क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं जो दोनों आज, तो ये दस मार्क का है, मैं आपको बता रहा हूँ। ये क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोनों क्वेश्चन, दस मार्क और छः मार्क, सोलह मार्क का एक वीडियो में आप कंप्लीट करते हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इससे पहले मैं आपको कहता हूँ कि आप पार्शियल फ्रैक्शन की, इंटीग्रेशन की सारे वीडियोज़ आप लाइन बारी से देखते हुए आइए। अगर आप इंटीग्रेशन की सभी वीडियोज़ को लाइन बारी से देखते हुए आएंगे तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती, ये मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ स्टूडेंट। तो मैं आपको कहता हूँ कि आप प्लेलिस्ट में जाइए मैथमेटिक्स की, अप्लाइड मैथमेटिक्स सेकंड की सभी वीडियोज़ को आप लाइन बारी से देखिए। और कोई भी अगर आपको क्वेरी होती है तो आप कमेंट करिए, आप कमेंट करिए स्टूडेंट। और ये आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन है, होमवर्क क्वेश्चन है, और इसका आंसर भी मैंने आपको यहाँ पर दे रखा है, तो आंसर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये क्वेश्चन है, ये स्क्रीनशॉट आप इसके ले सकते हैं, ये इसका आंसर आप मैच कर सकते हैं। और कोई भी अगर आपको क्वेरी है तो आप कमेंट करें। आप हमें TRISHAKTI ACADEMY फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर as per given ID follow करें। और अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप क्या कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट्स।